Adani group का डेट पिछले पांच सालों में वन लाख करोड़ से बढ़ते बढ़ते 2.3 लाख करोड़ के ऊपर पहुंच चुका है। एक अलार्मिंग सिचुएशन है। एक तरफ तो Adani group का डेट बढ़ रहा है, एट द सेम टाइम इस साल Adani एंटरप्राइज आपसे और हमसे 20,000 करोड़ रुपीस एडिशनल रेस करने वाली है fpo के नाम पे। आप न्यूज को यहां पे चेकआउट कर सकते हैं। आज का वीडियो स्पेशल वीडियो है तो एंड तक इतना मत भूलिएगा और लाइक अभी से ही कर दीजिए। Adani group का डेट ज्यादा हो गया है, अलार्मिंग है, ये सारी चीजें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और हर कोई डिस्कस कर चुका है। आज हम बात करने वाले हैं कि क्या Adani group अपने डेट को इफेक्टिवली यूज कर रहा है, नहीं कर रहा, क्या कभी दिक्कत आई तो कौन-कौन सी दिक्कत आ सकती है, आपको और हमें कैसे सेफगार्ड होना है, क्या government in the end Adani group को सपोर्ट कर सकती है, पास्ट हमें क्या बताता है, हर एक चीज को डिटेल में डिस्कस करेंगे और काफी सारे पॉइंट्स को देखिए। वैसे ये पॉइंट्स बहुत कॉम्प्लिकेटेड है पर आपको मैं इजी लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूंगा तो आपको आने वाला है बहुत ज्यादा मजा। तो वीडियो को एंड तक देखना मत भूलिएगा। पहले पॉइंट से डिस्कस करते हैं। अगर आप ग्रुप लेवल वाइज पे जाके देखेंगे, company wise different different checkout करेंगे तो Adani की ऑलमोस्ट हर एक कंपनी में आपको ग्रॉस डेट और नेट डेट बढ़ा हुआ दिख जाएगा। आप यहां पे चेकआउट कर सकते हैं। प्लस यहां पे एक और पॉइंट आया है जो मीडिया में कई बार डिस्कस हुआ है। Adani group क्या करता है, एक कंपनी के नाम से डेट लेता है और अपनी ही दूसरी कंपनी में उस डेट को ट्रांसफर कर देता है ताकि वो भी उस डेट को यूटिलाइज कर सके। ये इशू भी हमने देखा है पहले भी, पर यहां पे overall debt overall group wise, overall company wise बढ़ता हुआ दिख रहा है। अगर हम बात करें इस डेट की कॉस्ट ऑफ कैपिटल, मतलब weighted average cost of capital Adani enterprise का क्या है, कितनी कॉस्ट उन्हें आ रही है, तो आप चेकआउट कर सकते हैं 14.45 है एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल। जब इस कैपिटल को रेस कर दिया और बाद में Adani group ने अपनी कंपनीज में या फिर बात करें किसी भी बिजनेस में इन्वेस्ट किया तो उसका रिटर्न आ रहा है अभी 3.15%। अभी तक हमारा कंक्लूजन ये निकलता है कि Adani group ने अपने डेट को इफेक्टिवली यूज नहीं किया है। क्वेश्चन सिर्फ इतना से ही आता है कि क्या फ्यूचर में ड्रास्टिकली इनकी अर्निंग्स बढ़ जाएगी और यहां पे डेट का यूज काफी अच्छा हो जाएगा, ये क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। अगर हम कैश फ्लो से कंपेयर करें और ये बोले कि कितना कैश फ्लो रहता है Adani group के पास और उसके कंपैरिजन में कितना डेट है, तो डेट को रीपे करने में 18 साल के ऊपर लग जाएंगे Adani group को। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो ध्यान रखेगा। अब चलते हैं सेकंड पॉइंट के ऊपर। क्या गवर्नमेंट दिक्कत आने में Adani group को सपोर्ट करेगी, नहीं करेगी, पास्ट हमें क्या बताता है? पास्ट हमें सिंपल सा ये बताता है कि कोई भी प्राइवेट एंटिटी कभी भी दिक्कत में आ जाए, चाहे गवर्नमेंट उसको कितना ही सपोर्ट कर रही हो या नहीं कर रही हो, इसको साइड में हटाते हैं, कभी भी वो बैंकरप्ट होती है तो गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं करती है। गवर्नमेंट सपोर्ट करती है अगर वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस यानी कि बैंक होता है, फॉर एग्जांपल येस बैंक का केस ले लीजिए आप। पर नॉर्मली बात करी जाए तो किसी भी प्राइवेट एंटिटी को पास्ट में गवर्नमेंट ने सपोर्ट नहीं किया, यह हमें पास्ट डेटा बताता है। इससे ज्यादा इस पॉइंट के ऊपर मैं यहां पे डिस्कस नहीं करूंगा। थर्ड पॉइंट पे चलते हैं।
अगर कभी भी Adani group में दिक्कत आती है तो होगा क्या? देखिए, सबसे पहले उस दिक्कत को सॉल्व करने की कोशिश की जाएगी। वो सॉल्यूशन क्या होता है? बैंक बोलेगा कि भैया हम आपके लोन को रिस्ट्रक्चर करते हैं। रिस्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है? या तो उनकी इंटरेस्ट रेट जो अभी weighted average cost of capital आ रही है उसे कम कर दिया जाएगा, या फिर जो ऑलरेडी इंटरेस्ट का पार्ट है जो इन्हें पे करना है अगर ये पे नहीं कर पाते तो उसको कॉस्ट में ऐड कर दिया जाएगा और जो टेन्योर ऑफ लोन होता है उसे बढ़ा दिया जाएगा। किसी भी तरीके से उन्हें सपोर्ट करने की कोशिश करी जाएगी। अगर Adani group को सपोर्ट होता है, इसका सिंपल सा मतलब यह होता है कि जितनी भी कॉस्ट ऑफ सपोर्ट आता है, सपोज करते हैं कुछ इंटरेस्ट माफ कर दिया या इंटरेस्ट की कॉस्टिंग कम कर दी हो, वो बियर करनी पड़ेगी बैंक को और बैंक यहां पे नेगेटिवली इंपैक्ट होगी। इस चीज को ध्यान रखिएगा। ये जो कंप्लीट डेट का सिनेरियो है Adani group का, कहीं पे दिक्कत नहीं आती जब तक इन्हें नया फ्लो मिलता रहेगा या फिर इकोनॉमी स्टेबल रहेगी। ऐसी दिक्कतें यूजुअली तभी आती है जब इकोनॉमी में कोई डिस्ट्रेस होता है। सपोज करते हैं कुछ ऐसी सिचुएशन आ गई जिसकी वजह से इकोनॉमी ही बहुत स्लो डाउन होने लग गई इंडिया की, तब हमें पता चलेगा कि इस ग्रुप में कोई दिक्कत आएगी। प्लस बात करी जाए ना, अभी तक जो मेजर इन्वेस्टमेंट हो रहे हैं Adani group के, वो हो रहे हैं इंफ्रा से रिलेटेड कंपनीज में या इंफ्रा के रिलेटेड सेगमेंट में। और इंफ्रा हमेशा स्टार्टिंग में बहुत हैवी कैपिटल मांगता है, पर एक बार जब कैश फ्लो आना स्टार्ट होता है तब सारी चीजें कंट्रोल में आ जाती है। इस कंप्लीट हाइपोथेसिस में एक इंपॉर्टेंट चीज यह है कि अगर अगले 2 से 3 साल में कहीं पे भी कोई भी इकोनॉमिक दिक्कत आई तो हम जो सोच रहे हैं कि फ्यूचर में जो अभी आज के दिन हमने इंफ्रा पे इन्वेस्टमेंट किया है उसके रिटर्न्स मिलेंगे, वो रिटर्न्स मिलने से पहले अगर इस डेट का बबल बस्ट हो गया तो हमारे लिए इश्यू आ जाता है। अब as a retail investor, I hope अभी तक की कहानी में आपको बहुत मजा आ रहा होगा। अब एज अ रिटेल इन्वेस्टर हमें क्या-क्या पॉइंट्स का ध्यान रखना है। अगर कभी भी Adani group में कोई भी दिक्कत आती है, मैं तो वर्स्ट के सिनेरियो की बात कर रहा हूं, कोई भी दिक्कत आती है तो आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि आपको उसको एवरेज डाउन नहीं करना। जब भी कोई कंपनी, आज के दिन आप ऑलरेडी देख रहे हैं कि Adani group की हर एक कंपनी का पी रेशियो 300, 350, 400, 500 तक भी चल रहा है। इवन Adani ग्रीन का 554 चल रहा है आज के दिन, मतलब इनका पी रेशियो बहुत ज्यादा चल रहा है। जब ये फॉल होने स्टार्ट होते हैं ना किसी भी कारण से, हम यहाँ पे एवरेज डाउन करना स्टार्ट करेंगे। एवरेज डाउन हम इसलिए करेंगे क्योंकि हमें लगेगा कितना ही टूट जाएगा, बढ़ेगा तो सही। ये आपकी सबसे बड़ी मिस्टेक हो सकती है। सेकेंड मिस्टेक ये हो सकती है कि आपने ऑलरेडी Adani group या उसके रिलेटेड कंपनी में ओवर एक्सपोजर ले रखा हो। यहां पे हो सकता है कि आपने खुद ने एक्सपोजर ले रखा हो, आपके म्यूचुअल फंड हाउस ने भी इसमें एक्सपोजर ले रखा हो और दोनों का मिला दे हम एक्सपोजर तो बहुत ज्यादा ओवर एक्सपोजर हो रहा है आपका, तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। थर्ड, ऑब्वियसली अगर बैंकिंग में दिक्कत आएगी तो ओवरऑल स्टॉक मार्केट में दिक्कत आएगी, जिसकी वजह से करेक्शन या फिर छोटा मोटा मार्केट में जर्क, और अगर ये दिक्कत बढ़ी तो एक क्रैश भी आ सकता है। क्रैश में बोलता हूं 30% से ऊपर का। आज के दिन क्या ऐसा कोई सिनेरियो है? बिल्कुल भी नहीं। क्या मैं आज के दिन किसी भी करेक्शन या बड़े क्रैश के फेवर में हूं? बिल्कुल भी नहीं। इसके ऊपर हम पहले और डिस्कस कर चुके हैं, पर अभी हम सिर्फ Adani group को और वर्स्ट के सिनेरियो को डिस्कस कर रहे हैं ताकि हम मेंटली प्रिपेयर हो सके।
तो उस समय पे आपको म्यूचुअल फंड्स में भी पेन दिखेगा और डायरेक्ट स्टॉक्स में जो आपका Adani में एक्सपोजर होगा वहां पे भी पेन दिखेगा। तो एक चीज ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट स्टॉक्स में हमें एवरेजिंग डाउन अंधाधुंध नहीं करनी है। अगर हमें लगता है कि हमारे स्टॉप लॉस हिट हो गए, उसकी रिस्पेक्ट करनी है। ओवरऑल सिनेरियो की बात करें, अगर आपका ऑलरेडी बहुत हैवी एक्सपोजर हो रखा है Adani group में, तो इस FPO में आपको पार्टिसिपेट करने की जरूरत नहीं होती, वो आपका ओवर एक्सपोजर हो जाएगा। अगर आपका एक्सपोजर नहीं है और FPO की जो फर्दर टर्म्स एंड कंडीशंस आती है वो आपको फेवरेबल लगती है, तो ऑब्वियसली हम यहाँ पे पार्टिसिपेट करने का प्लान कर सकते हैं। मतलब ओवरऑल आपको सिर्फ इतना सा ध्यान रखना है, जस्ट because Adani group की कंपनी बढ़ती जा रही है, इसमें बहुत ज्यादा हैवी एक्सपोजर लेना या फिर बोल देना कि आपके पोर्टफोलियो का 30, 40, 50% Adani group की कंपनीज में ही है, ये आपके लिए मेजर दिक्कत कर देगा। कभी भी फाइनेंशियल दिक्कत आती है, इकोनॉमिक दिक्कत आती है, वो तो दिक्कत आती है और निकल जाती है, पर जो रिटेल इन्वेस्टर उस दिक्कत में क्रैश में फंस जाते हैं वो लंबा फंसते और वो उन स्टॉक्स के भाव कभी आते ही नहीं है। इस चीज का ध्यान रखिएगा। बस इतनी सी वार्निंग है, इतनी सी दिक्कत है जो आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। और हाँ, Adani group की दिक्कत डायरेक्टली आज के दिन बैंकिंग की दिक्कत से जुड़ जाएगी। जिन कंपनी का ज्यादा एक्सपोजर है Adani ग्रुप्स में, यानी कि ज्यादा डेट दे रखा है Adani group को, उनमें दिक्कत ज्यादा रहेगी, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इस कंप्लीट सिनेरियो को क्या आपको जान के मजा आया, कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। अब चलते हैं आज के पहले पार्ट पे जिसका नाम है मार्केट टुडे।
कई बार स्कैमर्स की तरफ से आपको कमेंट दिया जाता है Invest Aaj For Kal के नाम से। सबसे पहले ये जितने भी कमेंट्स होते हैं ना तो वो हाईलाइटेड होते हैं, ना ही उनके सामने वेरीफाइड मार्क होता है। जो ओरिजिनल है उसके सामने हाईलाइट भी होगा और वेरीफाइड मार्क भी होगा। हम कभी भी आपको कमेंट में किसी भी प्रकार के नंबर शेयर नहीं करते हैं और बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसी के रिलेटेड कोई भी एडवाइस नहीं देते। इन सभी स्कैमर से बच के रहिएगा।
सबसे पहले इंडेक्स पर नजर डालते हैं। सेंसेक्स, Nifty दोनों रफली 0.2% के आसपास पॉजिटिव रहे। बैंक Nifty आधा परसेंट पॉजिटिव रहा और मिड कैप इंडेक्स 0.23% पॉजिटिव रहा। 1100 से ऊपर स्टॉक एडवांस हुए, जिसके अगेंस्ट में 879 स्टॉक्स डिक्लाइन हुए। आज के दिन की हाईलाइट ये थी कि मार्केट हर एक डिप में बहुत अच्छे सपोर्ट से बाउंस बैक कर रहा था और कुछ ऐसे सेगमेंट जो अभी तक मार्केट में अंडर परफॉर्म कर रहे थे या फिर चले नहीं थे, उन्होंने भी आज के दिन परफॉर्मेंस दिखाई। सेक्टर्स की बात करें तो consumer durable, health care, financial services, IT अच्छा परफॉर्म करे। मेटल्स, मीडिया, ऑटो थोड़ा सा अंडर परफॉर्म करे। ऑटो के चलने का समय अगर है तो बहुत क्लोज हो सकता है, ध्यान रखिएगा। विक्स 14.38 पे है, काफी कंफर्टेबल है। Nifty की बात करें तो ओपनिंग हुई थी 18,163 पे। जैसे ही ओपन होता है इमीडिएटली लो लगाता है 18,149 का, बाउंस बैक करता है, फिर डिप मारता है, फिर बाउंस बैक करता है और क्लोजिंग होती है 18,232 पे। बहुत अच्छी क्लोजिंग हम कह सकते हैं। देखिए, मार्केट में ये इंपॉर्टेंट नहीं होता कि मार्केट ने उस दिन कितना परफॉर्म किया, इंपॉर्टेंट ये होता है कि मार्केट की नीयत क्या थी, ब्रॉडर मार्केट क्या था। उसमें अभी तक कोई दिक्कत नहीं है तो हमें भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे जिसका नाम है व्यूअर्स क्वेरी।
आप में से बहुत सारे लोग open for all free Telegram का पार्ट अभी तक नहीं बने हुए। ओरिजिनल चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Invest Aaj For Kal है ओरिजिनल चैनल का नाम और दो लाख अट्ठारह हजार के आसपास लोग जुड़े हुए हैं। ओरिजिनल चैनल का ही पार्ट बनेगा, बहुत सारे फ्रॉड चैनल बने हुए हैं, उनसे बच के रहिएगा। और membership ज्वाइन करना चाहते हैं तो यूट्यूब के जस्ट पास में आपको ज्वाइन बटन मिल जाएगा, membership का पार्ट बन सकते हैं। पहला क्वेश्चन ये आता है कि एल के आईपीओ में आपकी क्या strategy है। मेरी हर एक आईपीओ की strategy बहुत सिंपल होती है, लिस्टिंग पे बुक करना। अगर मेजर गेन और मोमेंटम दिख रहा है पहले 10 मिनट में तो पहले 10 मिनट का जो लो होता है उस पर ट्रेल कर जाना। इसके अलावा और कोई सी भी strategy मैं आईपीओ में यूजली यूज नहीं करता हूं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेरी आ रही है कि रियल एस्टेट पे क्या व्यू है। ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है कई बार। मेरा पर्सनल व्यू रियल एस्टेट पे हमेशा पॉजिटिव है, स्पेशली पिछले 2 सालों में। और मैंने पर्सनली जो इन्वेस्टमेंट किया है वहां पे मुझे पिछले 2-3 सालों में रिटर्न्स भी अच्छे मिल चुके हैं, क्योंकि वहां पे एक ऐसा पेन आ चुका था रियल एस्टेट में कि वहां से बढ़ने के चांसेस बहुत ज्यादा थे। कभी आप चाहे ना तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, अगर आपके बहुत ज्यादा कमेंट्स आएंगे रियल एस्टेट के रिलेटेड तो हम उसके रिलेटेड स्पेसिफिक वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। प्लस एक और टॉपिक मेरे दिमाग में आया था, एस्टेट प्लानिंग। क्या आप चाहते हैं कि हम एस्टेट प्लानिंग के ऊपर एक डेडिकेटेड सीरीज बनाएं? देखिए ये एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत इंपॉर्टेंट है पर जानते बहुत कम लोग हैं, पर बोरिंग टॉपिक है। आप समझे कि मैं वहां पे आपको कहानियां सुनाऊंगा और आपको बहुत मजा आएगा, नहीं आएगा, पर वो इंपॉर्टेंट है, मैं कह सकता हूं। अभी तक मुझे रेयरली कोई डिटेल्ड वीडियो मिला है इस टॉपिक के ऊपर, पर अगर आप चाहते तो हम कवर करेंगे। लास्ट क्वेश्चन है जिसे हम कवर करेंगे वो आता है कि म्यूचुअल फंड में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कैसे कैलकुलेट होता है। सपोज करते हैं आपके पास 5 म्यूचुअल फंड्स है और ओवरऑल गेन आपका 3 लाख हो गया है, जैसा आपने केस बताया है, तो हर एक म्यूचुअल फंड के गेन को मिला दिया जाएगा। अगर आपको प्रॉफिट बुक करनी है तो आप ऐसा आराम से कर सकते हैं कि एक म्यूचुअल फंड से 20,000 रुपए, दूसरे से 50,000 रुपए, तीसरे से 30,000 रुपए, ऐसे करके आप बुक करें और आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अगर 1 लाख रुपए के अंदर अंदर है तो उस पर आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। ये आपकी टैक्स प्लानिंग हो जाती है। चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसमें हम स्टॉक्स को भी डिस्कस करेंगे और कल के मार्केट के रिलेटेड भी डिस्कशन करने वाले हैं। जनरल मार्केट ट्रेंड न्यूट्रल में है और सिर्फ एक कदम दूर है अप ट्रेंड में जाने के लिए। सिर्फ एक स्ट्रॉन्ग डे आते ही मार्केट अप ट्रेंड में भी जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा इस बात का। अब हम चलेंगे स्क्रीन के ऊपर और आज के सारे पॉइंट्स को डिस्कस कर लेंगे। Put call ratio by the way चल रहा है 1 के आसपास, कंफर्टेबल है, ज्यादा कहीं भी कोई दिक्कत की बात हमारी पुट कॉल रेशियो में नहीं है, ना ही ओवरबॉट है ना ही ओवरसोल्ड है, वहां से हमें इंडिकेशंस नहीं मिलेंगे। चलिए तो सबसे पहले हम चेकआउट कर लेते हैं एफआईआईज और डीआईएस का डेटा। सेकंड ऑफ जैन को डीआईआईज ने 743 करोड़ की परचेस करी थी। इसी के कारण से देखिए जब डीआईआईज हैवी बाय करता है ना, आपको पता चलेगा कि ब्रॉडर मार्केट अच्छा परफॉर्म करेगा। इसी के अगेंस्ट में एफआईआईज ने हल्की फुल्की 200 करोड़ की सेलिंग करी थी, मेजर इंपैक्ट हमें नहीं मिल रहा है।
अगर हम Nifty का डिस्कशन करें तो बड़ा इंटरेस्टिंग डिस्कशन है आज के दिन का। देखिए, अगर आप चेकआउट करेंगे ना तो हमारे लिए बहुत सिंपल सा सिनेरियो था जो हमने कल डिस्कस किया था। सिनेरियो क्या हमने डिस्कस किया था, यहाँ पे आप बहुत ही आराम से चेकआउट कर सकते हैं। हमने डिस्कस किया था कि अगर मार्केट ओपन होता है और 18,190 के लेवल को क्रॉस करता है तो हमें 275 तक के लेवल्स मिल सकते हैं। और यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस जो लॉजिकल था वो बन रहा था 18,150 के आसपास का। मार्केट ने ओपन किया और पहली ही कैंडल पे लो बना के इमीडिएटली स्विंग दे दिया और इमीडिएटली हमें एंट्री भी यहाँ पे मिल गई थी। जब एंट्री मिली थी मार्केट ने थोड़ा सा मूव दिया 40 पॉइंट हमारे फेवर में, फिर नीचे आ गया। इसे हम कहते हैं स्टॉप लॉस हंटिंग। पर हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पे हंट नहीं हुआ और ओवरऑल दिन में चाहे हमें 40 एक पॉइंट या 50 एक पॉइंट ही मिले हो, पर वो पॉजिटिव साइड के पॉइंट्स मिल चुके थे। अब कल की बात करें ना तो कल के लिए बहुत इंटरेस्टिंग सिनेरियो बन जाता है एक पॉजिटिव साइड के लिए। सपोज करते हैं मार्केट ओपन होता है, मार्केट ओपन होने के बाद एक बार अगर कभी भी 18,150 के आसपास तक जाता है, देखिए मतलब मार्केट हमें रफली 18,150 के लेवल के आसपास, चाहे हमें इस लेवल पे मिले कि मार्केट ओपन हुआ, थोड़ा सा जिगजैग किया, नीचे आया, यहाँ पे थोड़ा बहुत जिगजैग कर रहा हो, या फिर मार्केट सीधा ओपन ही गैप डाउन हो और इस लेवल पे आके जिगजैग करे, तो यहाँ पे एक लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट हो सकती है जहां पे हमारा छोटा सा 18,080 के लेवल के आसपास, इस लेवल के आसपास का जो रफली 50 से 50 एक पॉइंट के आसपास का स्टॉप लॉस और 100 से 150 पॉइंट का हमारा यहाँ पे टारगेट ओपन हो सकता है। 18,275 300 के ऊपर जाते तो वैसे भी एक लॉन्ग ट्रेड यहाँ पे इनिशिएट होती है, पर ये सिनेरियो हमारे लिए कल के लिए एक बहुत परफेक्ट सिनेरियो हो जाता है अगर हमें मिल जाता है तब। शॉर्ट कब इनिशिएट होगा? अगर मार्केट 18,150 के आसपास आके जिगजैग करता है और 125 से लेके 100 के लेवल को अंडरकट करता है, 18, देखिए जब तक इस स्विंग के नीचे नहीं जा रहा है कोई हमारी शॉर्ट ट्रेड यहाँ पे इनिशिएट ज्यादा नहीं होगी, पर कभी भी मार्केट अगर 18,100 को अंडरकट करता है तो यहां पे हमारी एक छोटी सी ट्रेड बन जाएगी जहां पे स्टॉप लॉस 18,150 से 140, 40 एक पॉइंट का स्टॉप लॉस, क्योंकि टारगेट हमारे पास नीचे की साइड लंबा नहीं है, इस तरीके से हमें ध्यान रखना पड़ेगा। ओवरऑल बात करी जाए तो कल के दिन लॉन्ग ट्रेड की ये परफेक्ट ट्रेड होती है कि मार्केट ओपन हो, हमें कभी भी 18,180 से नीचे नीचे रेदर 150 के आसपास कहीं पे मिले तो वहां पे एक छोटे से स्टॉप लॉस से वापस से लॉन्ग ट्रेड यहां पे हमें मिल सकती है, जिसका हमें ध्यान रखना पड़ेगा। अब हम चलते हैं ओवरऑल चार्ट के ऊपर और स्टॉक्स के रिलेटेड डिस्कस कर लेते हैं। तीन स्टॉक्स है जो हमें डिस्कस करना है। पहला इंपॉर्टेंट स्टॉक है जो हम डिस्कस करेंगे एचडीएफसी लाइफ। देखिए एचडीएफसी लाइफ 600 के ऊपर एक नए ब्रेकआउट की तरफ जाएगा, एक लंबे कंसोलिडेशन के बाद निकल रहा है और लंबे पेन के बाद निकल रहा है, तो टेंशन मत लीजिएगा। आज के दिन इसने पहला दिन था जहां पे स्ट्रेंथ दिखाई है, 20 डे 50 डे मूविंग एवरेज को वॉल्यूम के साथ रिक्लेम किया है। टेंशन मत लीजिए, एक बार निकलता है तो हमें बड़े टारगेट्स यहां पे मिल सकते हैं, तो इसको हमें ध्यान में रखना पड़ेगा। साथ ही साथ आप देखेंगे कि एचडीएफसी लाइफ तो निकल गया है, पर अभी तक एसबीआई लाइफ ने कोई भी मोमेंटम ज्यादा नहीं दिखाया है। तो एसबीआई लाइफ भी अगर कभी भी वैसे देखा जाए ना 1280 के ऊपर एसबीआई लाइफ फोकस में आता है और इंपॉर्टेंट सपोर्ट कैसे काम करेगा हमेशा 1220 का लेवल जो एसबीआई लाइफ में ध्यान रखना है।
HDFC लाइफ तो फिर भी थोड़ा सा परफॉर्म कर रहा है, थोड़ा सा भागने की कोशिश किया है। एसबीआई लाइफ तो अभी तक बिल्कुल भी परफॉर्मेंस नहीं दिखाई है इस सेगमेंट में, बिकॉज ये कभी ज्यादा टूटा ही नहीं था। तो ये नहीं टूटा था, तो अगर HDFC लाइफ को चढ़ना है तो एसबीआई लाइफ को सूनर और लेटर लीड करना पड़ेगा, बिकॉज ये कंपैरेटिवली स्ट्रेंथ वाला स्टॉक है। इस लेवल के ऊपर जाते ही एक नई ट्रेड यहाँ पे इनिशिएट होगी। नेक्स्ट आता है हमारे सामने एल एन टी। एल एन टी कभी भी 2120 के लेवल को क्रॉस करता है, चाहे कल करे चाहे परसों करे, एक लॉन्ग ट्रेड यहाँ पे इनिशिएट हो जाती है। बार बार ये अपने 50 डे मूविंग एवरेज के आसपास आप देखेंगे कि यहाँ पे भी 50 डे मूविंग एवरेज के आसपास सपोर्ट ले रहा है, अभी भी 50 डे के आसपास है, तो नजर रखिएगा इसमें। कभी भी वॉल्यूम्स के साथ, देखिए नीचे वॉल्यूम्स है, कभी भी वॉल्यूम्स के साथ इस लेवल को क्रॉस करता है तो एक अच्छी ट्रेड हमें यहाँ पे मिल सकती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। Happy learning and I will see you very soon.